हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. तो इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने फाइव नंबर तक कंप्लीट कर चुके थे, तो अब सिक्स नंबर की तरफ बढ़ते हैं। तो सिक्स नंबर क्या है, दो अंकों की एक संख्या का दहाई का अंक इकाई की अपेक्षा तीन कम है। ठीक है, मतलब जो दहाई का अंक है इकाई की अपेक्षा तीन कम है। संख्या से उनके गुणनफल को घटाने से वियोगफल कितना प्राप्त होता है, पंद्रह। ओके, तो संख्या का इकाई का अंक ज्ञात करें। ओके, तो यहाँ पे हम लोग पहले मान लेते हैं, तो क्या माना इकाई का अंक, माना इकाई का अंक x। ठीक है, इकाई अगर x माने तो दहाई कितना हो जाता है, तीन कम दिया है तो x minus three हो जाएगा, तो दहाई कितना x minus three. Okay, फिर यहाँ पे दिया है कि संख्या से उनके गुणनफल को, ठीक है, संख्या पहले समझते हैं। कोई भी टू डिजिट का नंबर लेते हैं हम लोग, जैसे मान लेते हैं कि फाइव और फोर लिए, ठीक है, तो ये वाला क्या होता है हम लोग का, ये दहाई का अंक हो जाता है, ये इकाई का अंक होता है, क्योंकि यहाँ पे ऐसे पढ़ते हैं ना हम लोग का, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार करके हम लोग पढ़ते थे बचपन में। ठीक है, तो क्या ये वाला इकाई का अंक हो गया, ये वाला दहाई का अंक। तो क्या होता था, इसको अगर ब्रेक करें तो कैसे आ जाता है, फाइव और फोर। ओके, तो होता क्या था, इसमें टेन का मल्टीप्लाई हो जाता था, प्लस फोर ऐड हो जाता था। ठीक है, तो क्या होता है देखो यहाँ पे fifty plus four equal to कितना था, फिफ्टी फोर, मतलब ये वाला आ जाता था हम लोग के पास संख्या। तो इससे पता चल रहा है कि टेन का मल्टीप्लाई, फिर ऐसे करके जो सैकड़ा में था उसमें हंड्रेड का मल्टीप्लाई होता था, ठीक है, इसमें क्या थाउजेंड का होता था, ठीक है, इसी में क्रम में चलता रहता था। ठीक है, तो इसमें क्या हम लोग देखें कि टेन इंटू दहाई का अंक हो जाता था, मतलब दहाई में दस का मल्टीप्लाई हो जाता था प्लस इकाई ऐड हो जाता था। ठीक है, तो इससे करने से क्या होगा, हमको संख्या मिलता था। ठीक है, मतलब ये वाला एक फॉर्मूला निकल गया हम लोग के पास। ठीक है, तो क्या हुआ, टेन का मल्टीप्लाई किया तो हम लोग का फिफ्टी आया, फिफ्टी प्लस फोर किया तो फिफ्टी फोर आया। ओके, तो यहाँ पे देखिए अगर संख्या निकालना तो कैसे निकलेगा, संख्या इक्वल टू कितना हो जाएगा, टेन इंटू दहाई के अंक, ठीक है, एक्स माइनस थ्री प्लस इकाई एक्स। ओके, तो यहाँ पे देखो तो क्या होगा, ten x minus thirty plus x, तो कितना हो जाएगा, देखो तो ए वाला और ए वाला ऐड हो रहा है तो इलेवन एक्स हो जाएगा माइनस थर्टी। ठीक है, तो हम लोग को संख्या मिल गया है। ओके, फिर अब क्वेश्चन क्या बोला कि संख्या से उनके गुणनफल को घटाने से वियोगफल पंद्रह प्राप्त होता है। ठीक है, तो पहले प्रश्न अनुसार लिख लेते हैं या बाय प्रॉब्लम।
क्या दिया क्या है कि संख्या से, मतलब संख्या क्या ये वाला है संख्या, ओके, संख्या से उनके गुणनफल को घटाने पर, उनके गुणनफल मतलब इन दोनों का गुणनफल, ठीक है, इकाई और दहाई, ठीक है, इनके गुणनफल को घटाते हैं तो एक्स एक्स माइनस थ्री, ठीक है, तो कितना प्राप्त होता है पंद्रह, इक्वल टू पंद्रह हो जाएगा। ओके, उसके बाद इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो इलेवन एक्स हो जाएगा माइनस थर्टी, ठीक है, यहाँ देखिए माइनस, ओके, और एक्स का एक्स में मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस और माइनस कितना हुआ प्लस, एक्स का थ्री में मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा three x equal to fifteen, ठीक है। तो अब सबको लेफ्ट साइड रख लेते हैं, इलेवन एक्स और थ्री एक्स कितना ऐड हो गया fourteen x minus x square minus thirteen minus fifteen equal to zero. इसको लेफ्ट साइड ला दिया, साइन चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे देखें तो कितना आएगा fourteen x minus x square minus, इन दोनों को ऐड किया तो कितना आएगा फोर्टी फाइव, माइनस माइनस है लेकिन ऐड होकर साइन माइनस का ही रहेगा, इक्वल टू ज़ीरो। अब क्या हुआ यहाँ पे देखें तो इसको थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं तो कितना आ जाएगा ऐसे करके minus forty five equal to zero, ठीक है। तो अब क्या हुआ यहाँ अगर देखें हम लोग को ऐसे था minus x square plus fourteen x minus forty five equal to zero, okay. तो यहाँ देखिए माइनस कॉमन ले लेते हैं हम लोग, तो माइनस कॉमन लेंगे जो अंदर था जो प्लस था वो माइनस में हो जाएगा, जो माइनस था वो प्लस में हो जाएगा। यहाँ माइनस कॉमन लेते ये प्लस में आ गया, ये प्लस था ये माइनस में आ गया, और ये माइनस था ये प्लस में आ गया, इक्वल टू ज़ीरो। तो हम लोग का इक्वेशन ऐसे बन गया x square minus fourteen x plus forty five equal to zero, ठीक है। हम लोग का फैक्टर आ गया। अब क्या होगा कि ऐड करके कितना ट्वेल्व लाना है, फिर फोर्टीन लाना है और मल्टीप्लाई करके फोर्टी फाइव, ठीक है। तो क्या होगा नाइन और फाइव, ठीक है, ऐड करेंगे तो कितना फोर्टी आ जाएगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी फाइव आ जाएगा, ओके। तो हम लोग के पास फैक्टर कितना नाइन और फाइव, तो nine plus five x plus forty five equal to zero. तो एक्स स्क्वायर माइनस नाइन का एक्स में मल्टीप्लाई नाइन एक्स हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, फाइव का एक्स में फाइव एक्स हो जाएगा, plus forty five equal to zero. यहाँ से एक्स कॉमन लिए एक्स माइनस नाइन हो गया, ठीक है, यहाँ से फाइव कॉमन लिए एक्स माइनस नाइन हो गया इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ देखो तो एक्स माइनस नाइन एक आया, एक एक्स माइनस फाइव आया इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है।
इसको यहाँ सॉल्व करते हैं। तो हम लोगों के पास आया एक x माइनस नाइन और एक x minus five equal to zero. तो एक आया x minus nine equal to zero, एक आया x minus five equal to zero, तो x इक्वल टू नाइन आ जाएगा, उस साइड गया प्लस में आ जाएगा, ये भी उस साइड गया प्लस में आ गया, ठीक है। तो x का दो वैल्यू आया हम लोग के पास नाइन और फाइव, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या लिखा था, संख्या के इकाई का अंक निकालना है। तो इकाई का अंक क्या है, x माने थे, तो x का दो वैल्यू है, तो यही दोनों ही हम लोग का मान आ जाएगा इकाई का। तो लिख देते हैं इकाई का अंक कितना हो जाएगा, नाइन और फाइव, नाइन और फाइव दोनों ही है, ठीक है, यही हम लोग का आंसर हो जाएगा। तो सेवेंथ नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो सेवेंथ नंबर क्वेश्चन क्या है, हमारे स्कूल के हौज में दो नल लगे हैं, दोनों नलों द्वारा हौज ग्यारह से एक बटा नौ मिनट में भर जाता है, दूसरे नल को पहले की अपेक्षा पाँच मिनट कम समय लगता है। ओके, तो प्रत्येक नल हौज को कितने समय में अलग अलग भर देंगे, हिसाब करके देखें। मतलब जो दूसरा नल है उसको पहले की अपेक्षा पाँच मिनट कम समय लगे, पहले नल की अपेक्षा पाँच मिनट कम समय लगता है। ओके, तो यहाँ पे हम लोग मानते हैं, माना पहला नल x मिनट में हौज का एक भाग भरता है, मतलब हौज का सिर्फ एक भाग भरता है, भरता। ओके, तो पहला नल एक मिनट में कितना हो जाएगा, वन बाई एक्स भाग। ओके, इसी टाइप हम लोग सेकेंड वाला जो था नल, दूसरा नल, उसको निकालते हैं। दूसरा नल क्या हो जाएगा, एक्स माइनस फाइव, ठीक है, पाँच मिनट कम समय लगता है, एक्स माइनस फाइव हौज का एक भाग भरेगा। ओके, तो इसी टाइप के एक मिनट में कितना भरेगा, one by x minus five भाग बढ़ता है। ओके, तो दोनों नलों का एक एक मिनट का हम लोग का निकल चुका है। ओके, तो अब क्या दिया क्वेश्चन में, दोनों नलों द्वारा हौज का ग्यारह से एक बटा नौ मिनट में भर जाता है, ठीक है, दोनों नलों द्वारा हौज भर जाता है, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ पे दोनों नलों द्वारा, तो पहले निकालेंगे दोनों नलों द्वारा एक मिनट में भरा जाएगा, एक मिनट में भरा जाएगा, तो एक मिनट में कितना भरा जाएगा, तो एक मिनट के पहला नल का कितना था वन बाई एक्स, ठीक है, ओके। तो दूसरा नल कितना one by x minus five, इन दोनों को निकाल लेते तो हम लोग का एक मिनट में दोनों नल का हो जाएगा, ठीक है। तो उस तो फिर क्वेश्चन क्या दिया, ग्यारह से ग्यारह से एक बटा नौ मिनट में भर जाएगा, तो ग्यारह से एक बटा नौ मिनट में भरा जाएगा इक्वल टू कितना, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा सिर्फ ग्यारह से एक बटा नौ का one by x plus one by x minus five, okay. अब प्रश्न अनुसार लिखते हैं, ओके। तो अब क्या हो जाएगा, इतना ग्यारह से एक बट्टा नौ one by x plus one by x minus five equal to one, क्योंकि पूरा हौज जो है वो वन ही है, ठीक है, एक ही हौज है, हाँ, इसलिए इक्वल टू वन। ऐसे वहाँ पे काम था, एक ही काम था, वैसे नल है मतलब हौज में नल नल लगा हुआ है, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो कितना आएगा, इसका एलसीएम ले लेते हैं, एक्स हो गया एक्स माइनस फाइव, ठीक है, इक्वल टू वन, इसको इस साइड ला देते हैं, इलेवन से ही one by nine, okay okay. फिर इसका एलसीएम लेते कितना आएगा, एक्स और एक्स ब्रेक हो गया, ठीक है, मतलब कैंसिल हो गया, तो कितना बचा x minus five, x minus five लिख देते हैं, ठीक है। तो एक्स माइनस फाइव और एक्स माइनस फाइव कैंसिल हुआ तो कितना बचा एक्स, एक्स का वन में मल्टीप्लाई उतना ही आ जाएगा, ओके। फिर इसको यहाँ सॉल्व करते हैं, कितना था ऊपर में क्या आएगा टू एक्स माइनस फाइव, ठीक है, नीचे में उसका मल्टीप्लाई किए तो एक्स का एक्स में एक्स स्क्वायर आ जाएगा माइनस फाइव का एक्स में फाइव एक्स आ जाए इक्वल टू वन बाई कितना था इलेवन वन बाई नाइन, ठीक है। तो यहाँ देखे थे two x minus five equal to x square minus five x equal to one by, तो यहाँ पे देखें इसको सिंप्लीफाई किया तो कितना है ग्यारह नवा निन्यानवे वन हंड्रेड आ जाएगा, हंड्रेड बाई नाइन, ओके। तो two x minus five by x square minus five x equal to nine ऊपर गया, ठीक है, हंड्रेड नीचे ही रहेगा, तो नाइन बाई हंड्रेड, ओके। अब क्रॉस मल्टीप्लाई किए तो नाइन का इसमें किया, इसका इसमें करते हैं, इसका इसमें minus forty five x equal to hundred का टू में किए टू हंड्रेड आ जाएगा, हंड्रेड का फाइव में किए फाइव हंड्रेड आ जाएगा, ओके, तो सबको लेफ्ट साइड लाते हैं, nine x square minus forty five x minus two hundred x plus five hundred equal to zero. Okay, तो देखें तो क्या आता है फिर, नाइन एक्स स्क्वायर, ये दोनों ऐड हो रहा है, मतलब कितना आ जाएगा two four five x plus five double zero equal to zero. ठीक है, अब क्या आ गया हम लोग का फैक्टर, फैक्टर आ जाएगा। ठीक है, तो फैक्टर क्या नाइन एक्स स्क्वायर माइनस, तो इसका फैक्टर दो सौ पच्चीस plus twenty x, okay, plus five hundred equal to zero. ठीक है, तो इसका फैक्टर क्या था हम लोग का, मतलब ऐड करके हम लोग को कितना लाना था, दो सौ फोर्टी फाइव, हाँ, दो सौ पैंतालीस। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इन दोनों को ऐड किए तो दो सौ पैंतालीस आएगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा फाइव हंड्रेड। ओके, तो इसको यहाँ सॉल्व करते हैं। तो क्या था हम लोगों के पास, nine x square minus two two five plus twenty x plus five hundred equal to zero. Okay, तो नाइन एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ पे देखिए एक्स का मल्टीप्लाई किया तो दो सौ पच्चीस एक्स हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, बीस का एक्स में किए बीस एक्स हो जाएगा, twenty x plus five hundred equal to zero. तो यहाँ से नाइन एक्स कॉमन लेते हैं तो यहाँ पे एक्स हो जाएगा माइनस यहाँ पे नाइन टू ज़ा, ठीक है, यहाँ पे कितना फाइव बार में फिर, तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी कॉमन लिए तो एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा इक्वल टू ज़ीरो। ओके, तो यहाँ पे देखो तो x minus twenty five common आया एक, और एक क्या है nine x minus twenty equal to zero. तो यहाँ से देखो तो इतना इक्वल, या तो इतना इक्वल टू ज़ीरो होगा या फिर इतना इक्वल टू ज़ीरो। ओके, तो एक्स इक्वल टू कितना ट्वेंटी फाइव, एक इतना आया, और यहाँ पे देखिए x equal to nine x, उस साइड गया ट्वेंटी, साइन चेंज हो जाता है, x equal to twenty by nine हो जाएगा। ठीक है, तो ये वाला वैल्यू हम लोग नहीं ले सकते, इसको पॉइंट में आ जाएगा। तो इसको लिए ट्वेंटी फाइव को, ठीक है, तो हम लोग को दोनों का अलग अलग का निकालना था। तो पहला नल का कितना हो जाएगा, एक्स का वैल्यू, पहला नल कितना था, एक्स मिनट में एक हौज भरता है, तो कितना पहला नल कितना पच्चीस मिनट में हो जाएगा। ठीक है, तो पहला का पच्चीस मिनट और जो दूसरा था पहला का यहाँ पे पच्चीस मिनट हो जाएगा। तो सेकंड का कितना था एक्स माइनस फाइव, ठीक है, तो एक्स का वैल्यू कितना है हम लोग के पास ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव हो जाएगा।
equal to twenty minute, ठीक है। तो पहला नल कितना ट्वेंटी मिनट, ट्वेंटी फाइव मिनट में एक मतलब हौज भर देता था, और सेकंड कितना ट्वेंटी मिनट में। तो यही दोनों हम लोग का आंसर हो गया। वहाँ स्पेस नहीं था इसलिए लिख नहीं पाए, यहाँ पे लिख देते, यही हम लोग का आंसर है। तो एट नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो एट नंबर क्वेश्चन क्या दिया है, पढ़ना और पीयूष एक साथ एक काम को चार दिन में करते हैं। ओके, तो अलग अलग काम करें तो पढ़ना को जो समय लगेगा पीयूष को उसकी अपेक्षा छः दिन अधिक समय लगता है। मतलब पीयूष को छः दिन अधिक लगता है वो काम करने में। पढ़ना अकेले कितने दिन में वह काम ख़त्म कर पाएगी, हिसाब करके देखें, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग पहले मानना होगा पढ़ना का काम, तो माना पढ़ना एक्स दिन में एक काम करती है। ओके, तो फिर पढ़ना एक दिन में कितने काम करेगी, एक दिन में वन बाई एक्स काम। ओके, इसी तरह पीयूष का भी निकाल लेते हैं। तो पीयूष कितना, छः दिन अधिक, मतलब एक्स प्लस सिक्स दिन में एक काम करता है। पीयूष का एक दिन का काम कितना हो जाएगा, one by x plus six, ठीक है, हो गया। तो दोनों का अलग अलग एक एक दिन का निकाल लिया हम लोग। अब दोनों का हम लोग का एक दिन का निकल चुका है। तो वहाँ पे आप देखेंगे क्वेश्चन क्या दिया है, पूर्णा और पीयूष, पढ़ना और पीयूष एक साथ एक काम को चार दिन में करते हैं, ठीक है। तो पहले इन लोगों का दोनों का एक साथ एक दिन का निकाल लेते हैं हम लोग। दोनों मिलकर काम करे तो एक दिन का काम कितना हो जाएगा, एक दिन का काम इक्वल इन दोनों का, इन पढ़ना का एक दिन का काम कितना वन बाई एक्स था और पीयूष का एक दिन का काम one by x plus six था। तो इन दोनों को ऐड कर दें तो इन दोनों का एक दिन का काम निकल जाएगा। तो ऐड किए तो वन बाई एक्स है पढ़ना का प्लस पीयूष का one by x plus six. Okay, तो इन दोनों मिलकर कितने चार दिन में काम करते हैं एक काम को, तो इसका चार दिन का निकाल लेते हैं। तो चार दिन में कितना हो जाएगा, चार का बस मल्टीप्लाई हो जाएगा यहाँ पे, one by x plus one by x plus six. Okay, अब प्रश्न अनुसार लिखते हैं, इसको सॉल्व करना है, यहाँ पे लिखते हैं।
प्रश्नानुसार क्या हो जाएगा, four one by x plus one by x plus six equal to, काम कितना होगा, एक ही काम होगा तो दोनों ही लोग कर रहे हैं तो एक हो जाएगा इक्वल टू ए, ठीक है। तो यहाँ से इसको सॉल्व करते हैं, इसका एलसीएम लेते हैं, एक्स आएगा और एक्स प्लस सिक्स आएगा, एक्स एक्स कैंसिल हुआ तो क्या बचा, एक्स प्लस सिक्स ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, एक्स प्लस सिक्स आ जाएगा, x plus six x plus six cancel हुआ तो एक्स बचा, एक्स का वन में मल्टीप्लाई एक्स ही आ जाएगा, ठीक है। फोर को यहाँ पे लाए वन बाई फोर हो गया। तो क्या हुआ, अब एक्स और एक्स ऐड हो रहा है तो एक्स ऐड किए तो कितना आया, टू एक्स हो जाएगा। अब प्लस सिक्स था, प्लस सिक्स लिख दिए बाई इसका इसमें मल्टीप्लाई किए तो एक्स स्क्वायर हो गया, एक्स का सिक्स में किए तो सिक्स एक्स हो गया equal to one by four, okay. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो x square plus six x, इसका इसमें किए, फिर फोर का इसमें किए, फोर टू ज़ा एट एक्स प्लस फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ओके। तो इसको लेफ्ट साइड लाते हैं सबको, six x minus eight x minus twenty four equal to zero, okay. तो क्या आ जाएगा, x square minus two x minus twenty four equal to zero, okay. तो हम लोग का फैक्टर आ चुका है, क्या है, x square minus two x minus twenty four, okay. इसको यहाँ सॉल्व करते हैं तो क्या था, x square minus two x minus twenty four equal to zero, okay. तो क्या करना हम लोग को, माइनस करके टू लाना है और मल्टीप्लाई करके फोर, ठीक है। सो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर आ जाएगा, इन दोनों का माइनस करें तो कितना आ जाएगा हम लोग के पास टू, ओके। तो हम लोग को सिक्स और फोर फैक्टर हो जाएगा। तो इसको करें ऐसे, x square minus six minus four x minus twenty four equal to zero, तो एक्स स्क्वायर हो जाता है, इसका सिक्स का एक्स में मल्टीप्लाई सिक्स एक्स हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कहते हैं माइनस माइनस है प्लस हो गया, फोर का एक्स में फोर एक्स हो जाएगा minus twenty four equal to zero. यहाँ से एक्स कॉमन लिए एक्स माइनस सिक्स आ जाएगा, यहाँ से फोर कॉमन लिए तो कितना आ गया x minus six equal to zero. तो यहाँ से एक्स माइनस सिक्स कॉमन आया और क्या बचा x plus four, x plus four equal to zero. तो वन साइड आ जाएगा कि x minus six equal to zero और एक आ जाएगा x plus four equal to zero. तो एक्स इक्वल टू कितना सिक्स हो गया। तो यहाँ पे देखो तो x equal to minus four, तो नेगेटिव वैल्यू नहीं लिया जाता है, तो हम लोग का पॉजिटिव वैल्यू कौन सा है सिक्स। तो एक्स का वैल्यू कितना हम लोग सिक्स है, तो एक्स क्या था पढ़ना का काम, तो यहाँ पे पढ़ना लिख देंगे, पढ़ना छः दिन में एक काम करती है। ओके, तो पीयूष का भी निकाल लेते हैं। एक्स प्लस सिक्स था तो क्या हो जाएगा, सिक्स प्लस सिक्स, ठीक है, ट्वेल्व, ट्वेल्व दिन में एक काम करता है। ओके, यही हम लोग का आंसर हो गया। तो नाइन्थ नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नाइन्थ नंबर क्वेश्चन क्या है, कलमों का मूल्य प्रति दर्जन छः रुपये कम करने से तीस रुपये में तीन कलमें अधिक अधिक खरीदी जा सकती है। ओके, मूल्य कम करने से पहले कलमों का प्रति दर्जन मूल्य कितना था, मतलब जो मूल्य कम हुआ छः रुपया, इसके पहले उनका मूल्य कितना था। तो यहाँ पे मानेंगे हम लोग, माना कलमों का प्रति दर्जन मूल्य एक्स रुपया, यानी प्रति दर्जन मतलब बारह, तो यहाँ पे हम डायरेक्ट लिख सकते हैं माना बारह कलमों का मूल्य इक्वल टू एक्स रुपया, ठीक है। ये पहले का था, देखो हाँ, ओके, तो पहले क्या था, पहले बारह कलमों का मूल्य एक्स रुपया, तो यहाँ पे हम पहले लिख लेते हैं, माना पहले बारह कलमों का मूल्य एक्स रुपया, ठीक है, तो अब बारह कलमों का मूल्य कितना, छः रुपया कम होने पर, तो एक्स माइनस सिक्स रुपये। ओके, तो पहले क्या हुआ था, यहाँ पे दिया गया क्वेश्चन में वैसे कलमों का प्रति दर्जन मूल्य कितना था, तो हम पहले मान लिए कलमों का मूल्य एक्स रुपया था, फिर क्या मूल्य कम होने करने से तो क्या हुआ, अब अब क्या हो रहा है कि छः रुपये कम कर दिए, ठीक है, तो अब बारह कलमों का मूल्य कितना, एक्स माइनस सिक्स रुपये। ओके, क्या हो जाएगा, पहले एक्स रुपये में बारह कलमें मिलती थी, ठीक है, पहले का बात है एक्स रुपये में बारह कलमें मिलती थी, तो एक रुपये में कितना हो जाएगा, बारह बट्टा एक्स। ओके, फिर क्या दिया क्वेश्चन में, तीस रुपये में, तो तीस रुपये में निकाल लेते हैं, तीस रुपये में कितना हो जाएगा, twelve into thirty by x कल में, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, बारह तेईस छत्तीस में तीन सौ साठ एक्स, ठीक है। इसी टाइप का अभी का निकाल लेते हैं हम लोग। अब एक्स माइनस सिक्स रुपये में बारह कलमें मिलती है, पहले मिलता था अभी एक्स रुपये में, अभी क्या छः रुपये कम कर देने पर, ठीक है, तो बारह कलमें मिलती है, तो एक रुपये में बारह बट्टा एक्स माइनस सिक्स हो जाएगा, ठीक है।
फिर क्या हो जाएगा, तीस रुपये में ट्वेल्व इंटू थर्टी बट्टा एक्स माइनस सिक्स, ठीक है, कल में मिलती है। ओके, फिर अब क्या हुआ, हम लोग के पास दो आ गया, पहले का और अभी का। फिर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, कलमों का मूल्य प्रतिदिन छः रुपये कम होने तीस रुपये में, तीस रुपये में तीन अधिक कलमें मिलती, मतलब ये पहले और अभी जो लिखला है, ठीक है, इन दोनों का जो डिफरेंस में तीन कलमें अधिक है, ठीक है। यहाँ लिख लेते हैं प्रश्न अनुसार, प्रश्नानुसार, ओके, तो तीन सौ साठ एक्स माइनस सिक्स माइनस तीन सौ साठ बाई एक्स इक्वल टू तीन, ठीक है, तीन कलमें अधिक मिलती है, मतलब डिफरेंस इन दोनों का, पहले का और अभी का। तो क्या हो जाएगा, आप इसको तीन सौ साठ कॉमन लेते हैं, one by x minus six, यहाँ देखें तो वन बाई एक्स आ जाएगा इक्वल टू थ्री। ओके, तो यहाँ पे देखें तो हम लोग इनका एलसीएम लेते हैं, तो एक्स, एक्स और एक्स माइनस सिक्स आएगा, ठीक है, इक्वल टू थ्री, तीन सौ साठ नीचे आ गया। ओके, फिर क्या हो गया, एलसीएम ले तो यहाँ पे देखिए एक्स माइनस सिक्स और एक्स माइनस सिक्स कैंसिल हुआ तो एक्स बचा, एक्स का वन में मल्टीप्लाई एक्स ही आ जाएगा, फिर माइनस, ओके, तो एक्स और एक्स कैंसिल हुआ तो अब क्या बचा, एक्स माइनस सिक्स, यहाँ पे वन है तो उतने मल्टीप्लाई करके उतना ही आ जाएगा। ओके, तो एक्स माइनस एक्स, यहाँ पे देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे x square minus six x equal to, इसको कैंसिल किया one by one two zero, ठीक है, एक्स वन बाई एक सौ बीस आया। ओके, यहाँ पे एक्स एक्स कैंसिल हो गया। अब क्या क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, इसका इसमें और इसका इसमें किए, तो इसका इसमें किए तो x square minus six x okay equal to बारह छः के बहत्तर, सात सौ बीस आ जाएगा। अब क्या हुआ, x square minus six x, ये लेफ्ट साइड लाए सात सौ बीस इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। अब हम लोग का पास फैक्टर आ गया, ठीक है, मिडिल टर्म फैक्टर। तो क्या है, मल्टीप्लाई करके सात सौ बीस लाना है और घटा के छः लाना है। ओके, तो कितना हो जाएगा, थर्टी माइनस ट्वेंटी फोर करेंगे तो सिक्स आ जाएगा और मल्टीप्लाई करके सात सौ बीस। ओके, इसको यहाँ सॉल्व करते हैं, स्पेस नहीं है।
तो क्या था हम लोग के पास, x square minus thirty minus twenty four x minus seven two zero equal to zero. Okay, x square minus thirty का एक्स में मल्टीप्लाई थर्टी एक्स हो जाएगा। यहाँ देखें तो माइनस और माइनस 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 मिलकर प्लस हुआ, ट्वेंटी का फोर में ट्वेंटी फोर एक्स माइनस सात सौ बीस इक्वल टू ज़ीरो। यहाँ से एक्स कॉमन लिए तो एक्स माइनस थर्टी आ गया प्लस ट्वेंटी फोर, यहाँ से एक्स माइनस थर्टी आ जाएगा ट्वेंटी फोर कॉमन लेने के बाद। तो यहाँ देखिए तो एक्स माइनस थर्टी हो गया, ठीक है, एक एक आया x plus twenty four equal to zero. Okay, तो यहाँ पे x minus thirty equal to zero आ गया, x plus twenty four equal to zero, तो एक्स इक्वल टू थर्टी, ठीक है, उस साइड गया तो sign change, x equal to minus twenty four हो जाएगा, प्लस था उस साइड गया तो माइनस, तो नेगेटिव वैल्यू तो लिया नहीं जाता हम लोग का, तो पॉजिटिव वैल्यू क्या है थर्टी, ठीक है। तो यहाँ पूछा क्या गया, कलमों का प्रति दर्जन मूल्य कितना था, मतलब पहले बारह कलमों का मूल्य इक्वल टू कितना, तीस रुपये। यही हम लोग का आंसर हो गया।